Maharashtra से एक दिल दहला देने वाली घटना सामने आई। Virar पूर्व के मांडवी पुलिस स्टेशन में गुरुवार को Gang rape और बंधुआ मजदूरी का एक मामला सामने आया था। 28 वर्षीय पीड़ित महिला दो बच्चों की मां थी और कटकारी आदिवासी समुदाय से। महिला ने आरोप लगाया था कि Satara जिले के फलटन में लगभग एक दर्जन लोग यानी कि 11-12 लोगों ने उसके साथ बलात्कार किया। आरोपियों में लकड़ी का कोयला बनाने वाली कंपनी का मालिक भी शामिल था। Mira Bhayandar Vasai Virar MBVV police FIR दर्ज करने के बाद इस मामले को आगे की जांच के लिए फलटन के स्थानीय पुलिस स्टेशन को ट्रांसफर करेगी। जांच के लिए पीड़िता को घटनास्थल पर लाने के लिए पुलिस की एक टीम Satara से Virar आई। मांडवी पुलिस स्टेशन के एक अधिकारी ने बताया कि पीड़ित महिला ने दावा किया कि उसके साथ लगभग 11 लोगों ने बारी बारी से Gang rape किया। उसने बताया कि यह भयानक घटना लगभग 10 दिन पहले हुई थी, जब वह बंधुआ मजदूर के रूप में काम करने के लिए 20 परिवारों के साथ Satara गई। रिपोर्ट्स के मुताबिक ये घटना तब सामने आई जब महिला और उसका पति मंगलवार की रात में तेज बारिश का फायदा उठाकर वहां से भागने में सफल रहा। घटना के बाद से महिला सदमे में है। आरोपियों ने पीड़िता के पति को एक कमरे में बांध कर रखा था और महिला को दूसरी जगह ले गए। वहां ले जाकर उसके साथ दुष्कर्म किया। जब आरोपियों को लगा कि महिला मर गई तो उसे छोड़कर भाग गए। बाद में आरोपियों ने पीड़िता के पति को भी छोड़ दिया। बताया जा रहा है कि भले ही रायगढ़ जिले की मूल निवासी महिला और उसका पति घटनास्थल से भाग गए थे, लेकिन उनके बच्चे और सास ससुर अभी भी वहीं हैं। इस बीच पुलिस ने लकड़ी का कोयला बनाने वाली इकाई के मालिक को हिरासत में लिया। पुलिस मामले की जांच कर रही है।